नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो जैसा कि मैं आपको सॉल्व कराया था पेपर जून 2010 का 25 क्वेश्चन, तो 25 क्वेश्चन से आगे 50 क्वेश्चन तक जून 2010 history के नेट पेपर का। तो चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 से प्रारंभ करेंगे। सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। मुगलों की मालवा विजय कब हुई थी? तो ये हुई थी 1561 ईस्वी में। इसके बाद इलाही युग का आरंभ कब हुआ था? तो ये हुआ था पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में। यानी ए का फोर बी का वन, तो ए का फोर बी का वन आपका आंसर होगा बी। कश्मीर का मुगल विजय, कश्मीर का मुगल साम्राज्य में विलय पंद्रह सौ पचासी में, उड़ीसा विजय पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में। इसका आंसर होगा 26 का बी। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से किन सचित्र पांडुलिपियों को अकबर के काल में तैयार किया गया था? तो अकबर काल के तैयार किया गया था, इसमें था कौन कौन थे? तो तूतीनामा और योग विशिष्ट, योग वशिष्ठ, यानी 3 और 4 इसमें ऑप्शन सही होगा, तो इसका आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से किसने भारत में नील विनिर्माण का वर्णन किया है? तो नील विनिर्माण का वर्णन किया है वह है विलियम फिंच। आंसर होगा C, William Finch. Question number 29 है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको सुमेलित करते हैं। अहमद यादगर, तो अहमद यादगर जो है तारीख सलातीन अफिगियाना, यानी ए का 3। सुजान राय तो खुलासत उल तवारीख, ए का 3 बी का 4, तो ए का 3 बी का 4 ऑप्शन होगा इसका आंसर ए। इसके बाद ख्वाजा कामगार गैरत खां, तो ये होंगे मासिर जहांगीरी। इसके बाद शाहनवाज खां तो मासिर उल उमरा, यानी ए इसका आंसर सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 30 है, साहू को मुगल कैद से किसने मुक्त किया? तो साहू को मुगल कैद से किसने मुक्त किया था? तो ये किया था शहजादा आजम ने। आंसर होगा बी, शहजादा आजम ने। क्वेश्चन नंबर 31 है, किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया था?
तो व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया था, तो इसका आंसर हो जाएगा 1813 का चार्टर एक्ट। व्यापारिक एकाधिकार समाप्त किया था 1813 का चार्टर एक्ट। क्वेश्चन नंबर 32 है, स्त्रियों से संबंधित ब्रिटिश कानूनों के पारित होने का कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। तो चलिए इसको व्यवस्थित करते हैं। सबसे पहले बंगाल में सती प्रथा को समाप्त करना, ये अठारह सौ उनतीस में हुआ था, यानी तीसरा नंबर तो केवल एक ही ऑप्शन है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद था वन नंबर, यानी हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, तो ये अठारह सौ छप्पन में हुआ था। इसके बाद था दूसरा number the native marriage act, तो दी नेटिव मैरिज एक्ट था अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। और चौथा इसके बाद लास्ट में है the age of consent act, तो ये था the age of consent act अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ये डेट है इसका। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारत की ब्रिटिश सरकार द्वारा गठित अकाल आयोगों को कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। अकाल आयोगों को तो इसका कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है, तो चलिए व्यवस्थित करते हैं इसको। पहले था कैंपबेल आयोग, ये अठारह सौ छियासठ में था कैंपबेल आयोग। और तो तीसरे नंबर एक ही है, तो इसका आंसर देख लीजिए बी होगा। इसके बाद चौथा था स्ट्रेची आयोग, ये बना था अठारह सौ अस्सी ईस्वी में स्ट्रेची आयोग। इसके बाद मैकडोवेल आयोग, तो मैकडोवेल आयोग बना था ये उन्नीस सौ एक ईस्वी में, मैकडोवेल आयोग उन्नीस सौ एक। इसके बाद लायल आयोग था, तो ये था अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में। इस प्रकार ये क्रम है इसका, बी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, मौलाना शिबली नुमानी का संबंध रहा है। तो मौलाना शिबली नुमानी का संबंध किससे रहा है? तो ये है नदवतुल उलेमा, नदवतुल उलेमा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, सन 1917 में गांधी जी का अहमदाबाद मिल हड़ताल में हस्तक्षेप के कारण मजदूरों की आय में वृद्धि हुई। तो मजदूरों के आय में वृद्धि हुई तो ये हुई थी पैंतीस प्रतिशत की। आंसर होगा सी, पैंतीस प्रतिशत की। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, चंपारण सत्याग्रह 1917 में कृषकों की प्रमुख शिकायत किसके विरुद्ध थी? तो कृषकों की प्रमुख शिकायत जो है किसके विरुद्ध थी? तो ये थी अवाबों या गैर कानूनी करों के विरुद्ध।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पारित किया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पारित किया? तो ये पारित किए थे कराची अधिवेशन 1931 में। सी इसका आंसर होगा कराची अधिवेशन 1931 में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, किसने तर्क प्रस्तुत किया कि औपनिवेशिक भारत के शासनकाल में अनऔद्योगिकरण नहीं हुआ? तो अनऔद्योगिकरण नहीं हुआ तो ये कहे थे मारिस डी मारिस ने। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना, सॉरी 1817 में हिंदू कॉलेज की कलकत्ता में किसने स्थापना की? कलकत्ता में किसने स्थापना की थी हिंदू कॉलेज की? तो ये स्थापना की थी डेविड हेयर ने। आंसर होगा ये डेविड हेयर ने। क्वेश्चन नंबर 40 है, सुमेलित करने के लिए चले इसको सुमेलित करते हैं। मौलाना अबुल कलाम आजाद, तो इनका था इंडिया विंस फ्रीडम, यानी ए का फोर। इसके बाद दादा भाई नौरोजी, तो इनका था poverty and un British rule in India, A का फोर बी का थ्री। देख लीजिए ये वाला आंसर होगा इसमें, हाँ ए ही है इसका आंसर, ए का फोर बी का थ्री। इसके बाद सर सैयद अहमद खां, तो ये था असबाब वागाते हिंद, और सुभाष चंद्र बोस इंडियन स्ट्रगल। मौलाना आज़ाद अभी बताएं India wins freedom, Dada Bhai Naoroji poverty and un British rule in India, यानी ए इसका आंसर सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, सुमेलित करने के लिए चलिए इसको भी सुमेलित करते हैं। चिन्नवा, तो चिन्नवा जो 1924 में होता किट्टूर उपद्रव, यह इसके प्रमुख थे, यानी ए का फोर। इसके बाद हाजी शरीयत उल्ला, तो 1838 में ये विद्रोह हुआ था, फरियादी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अल्लूरी सीताराम राजू, तो रंपा विद्रोह था 1922 में। और कृष्णा दाजी पंडित, ये गडकरी विद्रोह 1844 में, यानी इसमें भी आंसर ए सही सुमेलित है। देख लीजिए आंसर ए इसका सही से क्रम होगा। क्वेश्चन नंबर 42 है, सर्वोच्चता की अस्थायी शक्ति ब्रिटिश सरकार में निहित थी, जिसका उपयोग उसने उसके संबंध में किया। किसके संबंध में किया? इसका आंसर हो जाएगा बी, देसी रियासतों के संबंध में। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, उन्नीस सौ सैंतीस उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल का नेतृत्व किया। तो कांग्रेस मंत्रिमंडल का नेतृत्व किया था तो ये किए थे सी राजगोपालचारी ने। आंसर होगा सी, सी राजगोपालचारी ने। सी का मतलब होता है चक्रवर्ती राजगोपालचारी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भारतीय संविधान की पांडुलेखन कमेटी का चेयरमैन कौन था? तो भारतीय संविधान की पांडुलेखन कमेटी का चेयरमैन कौन था? तो पांडुलेखन कमेटी के चेयरमैन थे doctor B R Ambedkar. Answer होगा B, doctor B R Ambedkar. Question number पैंतालीस है, निम्नलिखित घटनाओं को उनके कालानुक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। इसको व्यवस्थित करना है तो सबसे पहले था अगस्त प्रस्ताव, चौथा नंबर, तो चौथा नंबर आपका बी है केवल, तो आंसर होगा बी। इसके बाद व्यक्तिगत सत्याग्रह, इसके बाद जो है क्रिप्स मिशन, फिर बाद में भारत छोड़ो आंदोलन। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, किसे मानववाद का जनक समझा जाता है? तो किसे मानववाद का जनक समझा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, पेट्रार्क को। किसको? पेट्रार्क को। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, लॉर्ड को मिल, शराब की भट्टी और बेकरी का उपयोग करने के लिए जो शुल्क अदा किया जाता था उसे कहते थे। तो उसे क्या कहते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बना तिले, बना लीते, सॉरी बना लीते है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, सामान्य इच्छा के सिद्धांत को प्रस्तुत किया था। तो सामान्य इच्छा के सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया था? तो रूसो ने प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर उनचास है, बहुमूल्य धातुवाद और अनुकूल व्यापार संतुलन मूल लक्षण थे। ये संतुलन किसके मूल लक्षण थे? तो इसका आंसर हो जाएगा संतुलन मूल लक्षण थे, तो इसका आंसर होगा वाणिज्यवाद के। आंसर होगा बी, वाणिज्यवाद के। क्वेश्चन नंबर पचास है, हाँ, इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा, पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिया, वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास है, सुमेलित करने के चलिए इसको सुमेलित करते हैं। इरेस्मस, तो इरेस्मस जो है praise of folly, praise of folly से संबंधित है। इसके बाद मैकियावली, मैकियावली द प्रिंस, यानी ए का फोर बी का थ्री, ए का फोर बी का थ्री, केवल एक ही है, इसका आंसर डी होगा। इसके बाद दिया है Thomas More, Utopia, Dante Divine Comedy, इस प्रकार ये सुमेलित है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।